हेलो गाइस, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं लॉ ऑफ टॉर्ट्स के अंदर डिफे Defamation पढ़ेंगे, जिसको Reputation भी कहा जाता है और हिंदी में मानहानि कहा जाता है। इसे आईपीसी का Section 499 में भी डिफाइंड है एज अ क्रिमिनल ऑफेंस। तो जो Defamation है ये क्रिमिनल ऑफेंस भी है और सिविल रॉन्ग भी है, तो इसलिए इसे लॉ ऑफ टॉर्ट्स में भी डिफाइन किया गया है और 499 आईपीसी के अंदर भी, Indian penal code 1860 के अंदर भी डिफाइन किया गया है। तो Defamation का क्या मतलब होता है? Defamation का मतलब होता है defamation is a injury to the reputation of a person if a person injuries the reputation of another. देखिए यहाँ पर Defamation का मतलब है कि किसी भी व्यक्ति का Reputation को इंजर्ड कर देना, उसको हार्म कर देना। ए है और बी है, ठीक है ना। बी कुछ ऐसा मिस स्टेटमेंट करता है, false statement प्रेजेंट करता है ए के लिए, बोल सोसाइटी के अंदर बोलता है कि ए जो है चोर है। तो यहाँ पर ए का जो है Reputation डाउन हो गया, तो यहाँ पर Defamation किसने कर दिया? बी ने Defamation कर दिया, ए को डिफेम कर दिया। देखिए यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ Defamation की बात करेंगे, एसेंशियल्स की बात करेंगे और Defence for defamation की बात करेंगे। तीन चीज़ हम बात करेंगे और जो केस लॉस होंगे उसे भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इंग्लिश लॉ में दो टाइप्स होते हैं Defamation के, और जो कि इंडियन लॉ भी उसको गैदर करता है। Defamation में लिबेल और सिलेंडर आते हैं, दो टाइप होते हैं, लिबेल और सिलेंडर इंग्लिश लॉ के अंदर। देखिए लिबेल जो क्रिमिनल लॉ के अंदर यूज़ होता है और सिलेंडर जो है सिविल रॉन्ग के अंदर यूज़ होता है। अब इनका जो है डेफिनेशन क्या होता है, तो देखिए लिबेल का क्या मतलब होता है। Libel is a representation made in a some permanent form. देखिए लिबेल का मतलब है किसी भी रिप्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन ऐसा हो जो परमानेंट फॉर्म में हो, either writing, printing, picture, effigy effigy और स्टैट्यू। इट मीन्स देखिए एग्जाम्पल देख लेते हैं ए और बी। तो यहाँ पर ए क्या कर, बी क्या करता है, ए के बारे में कोई डिफेमेटरी स्टेटमेंट अखबार में, न्यूज़पेपर में पब्लिश करवाता है। देखिए यहाँ पर पब्लिश किस में हुआ फॉर्म, तो राइटिंग फॉर्म में पब्लिश होता है या प्रिंटिंग फॉर्म में या पिक्चर फॉर्म में ये पब्लिश होता है। तो ये कैसा हो गया, ये लिबेल हो गया, ठीक है ना, इसे लाइबल लिबेल कहते हैं, तो ये लिबेल फॉर्म इसको कहेंगे, ठीक। दूसरा हो गया सिलेंडर। सिलेंडर का क्या मतलब है, देखिए सिलेंडर का मतलब है it publication of defamatory statement in transit form, spoken और वर्ड और जेस्चर। देखिए बोल के किया गया हो या जेस्चर के रूप में उसे बताया गया हो सामने वाले को, तो उसे सिलेंडर कहा गया है।
जैसे कि ए है और बी है, बी कुछ भद्दे कमेंट करता है ए के बारे में जो कि वो एकदम फॉल्स है, एकदम गलत है, तो यहाँ पर स्लैंडर कर रहा है बी, ठीक है ना, तो ये सिविल रॉन्ग हो जाता है और लिबेल जो है क्रिमिनल रॉन्ग हो जाता है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे कि सिविल रॉन्ग कौन सा है, क्रिमिनल रॉन्ग कौन सा है। तो लिबेल जो है क्रिमिनल रॉन्ग है जो आईपीसी के अंदर चला जाता है, और सिविल रॉन्ग जो है स्लैंडर को कहेंगे। और अगर आईपीसी की बात करेंगे तो आईपीसी के अंदर दोनों चीज़ डिफाइन किया गया है, जो क्रिमिनल रॉन्ग है और सिविल रॉन्ग, दोनों को स्लैंडर या लिबेल दोनों को डिफाइन किया गया है। और साथ ही साथ बताया गया है कि आप जो है जब आपके साथ आपका Defamation होता है तो आप जो है you can file suit either civil और क्रिमिनल। Essential of defamation का essential क्या होता है, यानी कि कौन से ऐसे तत्व होंगे, कौन से ऐसे कंटेंट्स होंगे जिसको Defamation कहा जाएगा कि ये Defamation कमिट हुआ है। देखिए सबसे पहले स्टेटमेंट मस्ट बी डिफेमेटरी, यानी कि स्टेटमेंट सबसे पहले डिफेमेटरी होना ज़रूरी है। It means defamatory statement is which tend to injure the reputation of the plaintiff, यानी कि ए है जो प्लेंटिफ है और बी है जो डिफेंडेंट है। बी ने ऐसा कुछ डिफेमेटरी स्टेटमेंट किया है अगेंस्ट ए, तो ये डिफेमेटरी स्टेटमेंट होना चाहिए, ठीक है ना। अगर डिफेमेटरी स्टेटमेंट नहीं है तो ये एसेंशियलिटी में नहीं आएगा। Statement must be refer to the plaintiff, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेटमेंट जो है वो प्लेंटिफ के लिए होना चाहिए, किसी और के लिए नहीं होना चाहिए। यहाँ पर कुछ इस तरीके से ए बी और सी, तो यहाँ पर बी ने भद्दे कमेंट किए सी के बारे में, ठीक है ना, सी के बारे में कमेंट किए, लेकिन ए ने केस फाइल कर दिया, तो यहाँ पर ए के ऊपर तो कुछ है नहीं, तो ये ये यहाँ पर प्लेंटिफ नहीं, प्लेंटिफ यहाँ पर सी है, ठीक। तो प्लेंटिफ के लिए होना चाहिए, किसी और दूसरे के लिए हो, नहीं होना चाहिए। प्लेंटिफ के लिए स्टेटमेंट रेफर होगा तो वही केस कर सकता है, अदरवाइज कोई केस नहीं कर सकता। नेक्स्ट है कि स्टेटमेंट मस्ट बी पब्लिश्ड और must communicated to the some person, यानी कि जो भी स्टेटमेंट डिफेमेटरी स्टेटमेंट उसे पब्लिश हुआ है और वो कुछ लोगों के पास पहुंचता है और प्लेंटिफ के पास भी पहुंचता है तो वो essential माना जाएगा। और स्लैंडर के केस में क्या है कि थोड़ा स्पेशल जो प्रूफ की ज़रूरत पड़ेगी डैमेज क्लेम करने के लिए। खैर ये डैमेजेस नहीं है, ये डैमेज अगर डैमेज होता है स्लैंडर के अंदर तो उसे प्रूव करने की ज़रूरत पड़ेगी कि हाँ सामने वाले ने बोला है कि नहीं बोला है, आप बेवजह केस तो नहीं कर रहे हैं उसके ऊपर, तो इसके लिए भी आपको प्रूव करनी पड़ेगी। अब चलते हैं Defences for defamation.
एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन निकल के आता है, बहुत ही अच्छा एक क्वेश्चन निकल के आता है कम्युनिकेशन से रिलेटेड। कम्युनिकेटेड यानी कि जो भी व्यक्ति के ऊपर डिफेमेटरी कमेंट हो रहा है तो उस बंदे को रीच, उस बंदे को जो है समझ आना चाहिए कि हाँ मेरे ऊपर वो कमेंट हुआ है, मतलब कम्युनिकेटेड होना चाहिए, यानी कि बी ने जो भी वर्क किया है तो ए के ऊपर वो आना चाहिए, ए को पता रहना चाहिए कि क्या हुआ मेरे साथ। तो इसी के अंदर एक केस लॉ आता है, केस लॉ का नाम है टीजे पोनेन, ठीक है ना, पोनेन वर्सेस एम सी वर्गिस्ट, ठीक, 1970 का केस लॉ है। तो इस केस लॉ में क्या होता है कि दामाद जो होता है वो लेटर लिखता है और अपनी वाइफ को सेंड करता है। उस लेटर के अंदर डिफेमेटरी स्टेटमेंट कंटेन होते हैं फादर इन लॉ के बारे में। तो उसकी वाइफ को वो लेटर प्राप्त होता है मायके के अंदर। तो यहाँ पर क्या है कि अगर वो लेटर खुलता है और वो अपने पिता को बताती है कि ऐसे ऐसे डिफेमेटरी स्टेटमेंट आपके बारे में छापा है, तो यहाँ केस होता है। तो यहाँ पर जो सन इन लॉ है, जो दामाद जिसने लेटर लिखा है, वहाँ पर कोई लाइबिलिटी अराइज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि इंडियन एविडेंस एक्ट जो है 1872 के सेक्शन 122 में ये कहा गया है कि no matter disclose after the marriage, marriage के बाद कोई भी मैटर डिस्क्लोज नहीं हो सकता जो हस्बैंड और वाइफ के बीच में कम्युनिकेशन हो रहा हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है Defamation के अंदर। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं डिफेंसेस। नेक्स्ट है दोस्तों Defence for defamation, यानी कि जब भी कोई Defamation का केस हो तो डिफेंस किस तरीके से लिया जा सकता है। पहला जो डिफेंस था जस्टिफिकेशन और ट्रुथ। बी और ए, ए को सोसाइटी में सभी जानते हैं कि ये थीफ है, ठीक है ना। बी जो है कमेंट करता है, कमेंट करता है, डिफेमेटरी कमेंट करता है ए के लिए, ठीक, और कहता है कि ए जो है चोर है, सब सामान चोरी करता है सोसाइटी का। तो यहाँ सोसाइटी में सब इसको जानते हैं कि चोर है, प्रूफ हो चुका है ये चोर है। तो यहाँ पर अगर ए क्लेम करता है कि बी ने मेरे खिलाफ जो है गलत डिफेमेटरी स्टेटमेंट दिया जो हमारे सोसाइटी में मेरा इमेज को डाउनग्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर ए फेल हो जाएगा, क्योंकि ये बी जो है उसने ट्रुथ बोला है, क्योंकि ए जो है चोर है वो पुलिस वाले ने भी बता दिया है कि ये चोर है, पहले भी केसेस में पकड़ा जा चुका है। तो यहाँ पर बी कोई डैमेजेस नहीं देगा ए को। ये हो गया आपका जस्टिफिकेशन और ट्रुथ के केस में। दूसरा है दूसरा है फेयर कमेंट, मतलब नॉर्मली कमेंट कर रहे हैं, उसका कोई आशा नहीं था कि सामने वाले को डिफेम करें, ठीक है, उसकी इज्जत को डाउनग्रेड करे, एकदम फेयर कमेंट, बातचीत करते करते दो तीन दोस्त आपस में बात कर रहे हैं और ऐसी फेयर कमेंट कर दिया तो वो Defamation नहीं माना जाएगा। थर्ड जो है प्रिविलेज, जो प्रिविलेजेस होता है इसका नाम ही है प्रिविलेजेस, जिसको हिंदी में कहते हैं विशेषाधिकार, which may be either absolute और क्वालिफाइड। देखिए यहाँ पर क्या होता है प्रिविलेजेस में कि जैसे कि लोकसभा राज्यसभा, अगर आप लोग टेलीविज़न देखते होंगे तो पार्लियामेंट में बहस होता है, ठीक। तो बहस होते समय बहुत सारे जो पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स पॉलिटिशियंस हैं वो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहते हैं, गलत सलत इल्ज़ाम लगाते रहेंगे, ठीक, कि इस गवर्नमेंट के इस नेता ने, ए ने, ए जो है नेता है और बी जो है दूसरा जो पॉलिटिशियन लीडर है। तो ए कहता है कि नहीं, बी जो है, बी ने घोटाला किया है, बी ने जो है हक मारे हैं लोगों के। तो यहाँ पर उनको प्रिविलेजेस वो बोल सकते हैं और उनके ऊपर Defamation का केस नहीं लगेगा, क्योंकि उनको एक विशेषाधिकार एब्सोल्यूट और क्वालिफाइड प्रिविलेजेस दी, पावर दे रखी है बोलने के लिए। बी भी यहाँ पर एलिगेशन लगा सकता है ए के ऊपर, तो यहाँ पर कोई डिफेमेटरी एक दूसरे पर केस नहीं कर सकते। तो ये है डिफेंस Defamation का। आई होप कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके बताएं कि और किस किस चीज़ पे मैं वीडियो बना सकता हूँ। जय हिंद, जय दोस्तों, जय भारत।